Hello everyone, welcome to my channel.
और मेरा आप सभी को बड़ा वाला हेलो, मैं हूँ आपका दोस्त Tutu.
So कैसे आप सब लोग? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो, हम आ गए एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर, जो कि है Diwali Special. अब Diwali Special है तो कुछ इंटरेस्टिंग होगा, तो आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है।
बोल तो ऐसे रही है जैसे लाल किला बनाने जा रही हो।
सो, आज की इस वीडियो में हम दिवाली की डेकोरेशन के अकॉर्डिंग कुछ आर्ट पीसेस बनाने वाले हैं। मार्केट से लेने जाते हैं ना, इतने महंगे मिलते हैं, तो हमने सोचा कि हम घर पे जुगाड़ करेंगे और सस्ते में बनाएंगे।
अच्छा।
तो वैसे तो मैं काफी दिनों से इन वीडियो में लगी हुई थी कि हाँ कुछ अच्छा बनाते हैं दिवाली की डेकोरेशन के अकॉर्डिंग, बट जैसा कि आप लोग मुझे कमेंट करके भी कहते हो ना कि आप दिवाली की स्पेशल वीडियो बनाओ, दिवाली पर कुछ हैंडमेड चीजें बनाओ, तो इस टाइप से आप मुझे कमेंट करके आइडियाज देते हो ना, वो भी सच में मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। और आप लोग ना आगे भी इसी तरह से मुझे कमेंट करके बताते रहा करो, because कभी कभी ऐसा हो जाता है मुझे समझ में नहीं आता कि मैं क्या बनाऊं, तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताते हो ना, तो मुझे मतलब आइडियाज मिल जाते हैं कि हाँ भाई मैं ये चीज़ बना सकती हूँ, और आप लोग भी इस चीज़ के लिए वेट कर रहे हो, तो मैं बनाती रहती हूँ ये सब चीज़ें।
हाँ, आप लोग आइडियाज देते रहा करो, क्योंकि इसके पास तो पहले से दिमाग की कमी है, तो ये इतना ज्यादा कहाँ सोच सकती है।
तो हमारी आज की इस वीडियो में हम दो तीन चीज़ें बनाएंगे दिवाली की डेकोरेशन के अकॉर्डिंग, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, स्किप मत करना। और मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी आज की वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो सबसे पहले तो हम बनाने वाले हैं, क्या बनाए Tutu?
सोच सोच, दिमाग पे जोर लगा।
हाँ, सबसे पहले ना दिया स्टैंड बना लेते हैं, because हमने दिए तो काफी सारे डेकोरेट कर लिए हैं। आप लोगों ने देखा होगा अगर मेरी शॉर्ट वीडियोस में मैंने दिया डेकोरेशन भी कर दिए और वाटर कैंडल भी बना दिए, वाटर फ्लोटिंग कैंडल्स भी बना दिए। वीडियो अगर नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जल्दी जाके देखो और एंजॉय करो, कमेंट करके भी बताना कैसी लगी। तो सबसे पहले फटाफट से दिया स्टैंड बना लेते हैं, तो चलिए चलते हैं।
They call me a god. They call me a god.
दिया स्टैंड बनाने के लिए सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर न्यूज़पेपर को ले लिया है एंड उसे मैंने इस तरह से फोल्ड करना स्टार्ट कर दिया। तो इसी तरह से फोल्ड करते हुए मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे पीसेस बना लिए थे। तो दिया स्टैंड ना मैं टोटल वेस्ट मटेरियल से ही बनाने वाली हूँ, because सस्ते में जुगाड़ करना भाई मुझे। इसके बाद में अब मैंने यहाँ पे कार्डबोर्ड का एक रोल पीस ले लिया है, जो कि सिल्वर फॉइल होता है ना, तो ये उसी में आता है, तो वही मैंने ले लिया था। तो इसके बाद में यहाँ पे हमने न्यूज़पेपर के जितने भी पीसेस बनाए थे ना, उसे मैं इस तरह से इस पे ग्लू करके अटैच कर दूंगी। तो स्टार्टिंग में जो ये गोल वाला ये पीस है ना, तो उसी पे हमें ग्लू लगा के इसे अटैच करना है। बाकी जो हम इसे फोल्ड करते जाएंगे ना, तो वो बिना ग्लू के ही करेंगे। बस यहाँ पे जोड़ पर जो कि हमें इसे अटैच करना है वहीं पर मैं ग्लू का यूज़ करूँगी। तो बाकी मैंने इस तरह से जितने पीस थे उन्हें इस तरह से अटैच कर दिया है। तो अब हमें इसे एकदम बराबर नहीं रखना है, थोड़ा नीचे की साइड में धकेलते हुए इस तरह से डिजाइन बनाना है। तो उसके बाद में मैंने यहाँ पे फेविक्विक का यूज़ किया था, ताकि जैसे कि हमने इसे थोड़ा ऊपर नीचे किया है तो इस तरह से ये ख़राब नहीं होगा, खुलेगा नहीं ये।
तो इस तरह से इसके बाद में जो सेंटर साइड में भी मैंने थोड़े से ये न्यूज़पेपर के जो पीस बनाए थे ना, वो मैंने यहाँ पे लगा दिए। तो ये मैंने टोटल दो पीस लगाए थे। तो यहाँ पर इसके बाद में अब मैंने एक गोल शेप में कार्डबोर्ड शीट को कट कर लिया है। उसके बाद में ये मैंने प्लास्टिक की कुछ स्पून ले ली थी। तो ये जो है ना भाई की शादी की ही बची हुई थी। तो भाई की शादी में जितने भी ये मटेरियल था ना सब मैंने कबाड़ चुन के रख लिया था। तो यहाँ पे मैंने उसी का यूज़ किया है इसे बनाने के लिए। तो जितना भी आगे की साइड का पार्ट था ना उसे मैंने तोड़ लिया था, जितनी भी इसकी गर्दन है उसकी तोड़ मरोड़ ली थी। उसके बाद में मैंने यहाँ पे इसे ग्लू से अटैच कर दिया है। तो पहले तो मैंने इसे उल्टा अटैच किया था जो स्पून है, उसके बाद में सीधी तरफ से भी हमें इसे अटैच करना है। तो यहाँ पे टोटल मैंने तीन लेयर बनाई है इसकी। पहली लेयर तो मैंने ये उल्टी बनाई है, उसके बाद में भी मैंने तीन लेयर बनाई थी। तो इस तरह से हमारा एक फ्लावर बनकर रेडी हो जाएगा। तो ये वाला जो डिज़ाइन होता है ना काफ़ी ज़्यादा प्रीटी लगता है बनने के बाद में।
अरे तो बेवकूफ, तूने यहाँ पर रेड कलर की स्पून क्यों ली है? व्हाइट कलर की लेती ना, ताकि अच्छे से कलर भी कर पाती।
अरे Tutu, इस पर हम कोई कलर वलर नहीं करने वाले हैं, इसे हम ऐसे ही रखने वाले हैं क्योंकि यही कलर ना सबसे ज़्यादा प्रीटी लग रहा था, तो इसीलिए मैंने पहले से ही ये रेड कलर चूज़ कर लिया था। तो यहाँ पे मैंने फ्लावर तो बना दिया, बट सेंटर साइड में अभी जैसे कि हमें दिया रखना है तो उसके लिए भी थोड़ा जुगाड़ करना है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा सर्कल शेप में कार्डबोर्ड शीट का पीस लेके चारों तरफ येलो कलर के लेस से कवर कर दिया था। एंड उसके बाद में सेंटर में उसे अटैच करने के बाद में जो हमने पहले पार्ट बनाकर रेडी किया था उस पर मैंने पहले तो वाइट कलर अप्लाई कर दिया ताकि एक अच्छा बेस मिल जाए। उसके बाद में ग्रीन कलर अप्लाई कर दिया था because red के साथ में ग्रीन का कॉम्बिनेशन अच्छा रहता। इसके बाद में सेंटर साइड में जो न्यूज़पेपर के पीस लगाए थे वहां मैंने लड़ियों वाली लेस लगा दी एंड नीचे की साइड में येलो कलर की, और सेंटर में जितना ही पार्ट था वहां पे मैंने चैन लगा दी थी। लास्ट में जब हमने जो फ्लावर बनाया था उसे इससे अटैच कर देना और फाइनली ये हो गया है कंप्लीट।
तो यहाँ पर हमने जैसे कि एक दिया स्टैंड बनाया था, सेम इसी तरह से मैंने ये दूसरा वाला भी बना लिया है। एंड ये सच में मुझे बहुत ज्यादा प्यारा लग रहा है, ये जो फ्लावर जैसा बना है ये मुझे बहुत ज्यादा प्रीटी लग रहा था। वैसे जिस काम के लिए हमने इसे बनाया वो करके देख लेते हैं पहले।
तू भी ना बिल्कुल भुलक्कड़ होती जा रही है, पहले इस पे दिया तो रख के दिखा दे।
Tutu मैं उसी की बात कर रही थी, पहले दिया रख के देख लेते हैं। तो चलिए,
तो यहाँ पे मैंने दिए रख दिए और दिया रखने के बाद में ये कितना ज़्यादा प्रीटी लग रहा है सच में। और जो रेड कलर है ना इतना खिल के आ रहा था ये दियों की रोशनी से, तो सच में ये तो मुझे काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना।
और ये तो सच में बहुत सुंदर है, वैसे तेरे दिमाग को भी मानना पड़ेगा।
तो यहाँ पे हमने ये दोनों ही दिया स्टैंड तो बना लिए, बट अभी और चीज भी बनानी है। तो वैसे सच कहूँ ये इस तरह से काफी अच्छे लग रहे हैं। मैं सोच रही हूँ कि आगे जैसे वीडियो बनाऊँ तो इस तरह से इन्हें लगा लूँ क्या।
और इन्हें लगाने के बाद में भी तेरी शक्ल तो वही रहेगी ना, कबाड़े जैसी।
तो ये दोनों तो हो गए रेडी, दिया स्टैंड तो हमने रेडी कर लिए, बट अभी और चीजें भी मैं बनाने के बारे में सोच रही हूँ, मैं क्या बनाऊं।
दिमाग पे जोर लगा, कोई ना कोई आइडिया आ ही जाएगा, बस अपनी शक्ल की तरह सड़ा हुआ मत बना देना कुछ।
वैसे तो तू मेरी इतनी बुराई करता है, मतलब कोई आइडिया नहीं दे सकता है कि मैं क्या बनाऊं, बस बैठा बैठा मेरी बुराई करता रहे।
आइडिया तो हैगा, बुरा ना माने तो बताऊं।
चल बता।
देख अब दिवाली आ रही है ना, और तू भी दिवाली की वीडियो बना रही है, और दिवाली में शुभ लाभ को कितना इम्पोर्टेंट माना जाता है, तो शुभ लाभ बना ले।
क्या बात है Tutu, तूने तो बड़ा अच्छा आइडिया दे दिया, शाबाश शाबाश।
अरे मैं समझदार हूँ तभी तो इतने अच्छे आइडियाज देता हूँ।
तो चलिए अब नेक्स्ट हम बनाते हैं शुभ लाभ। तो मैं सोच रही हूँ कि वॉल पर हैंग करने के अकॉर्डिंग बनाऊं।
पहले सबको बता दो दे कि ये मेरा आइडिया है।
हाँ हाँ ये भी तेरा ही आइडिया, मैं अपना आइडिया नहीं बता रही हूँ किसी से। तो चलिए अब हम अपना नेक्स्ट आर्ट पीस भी बना लेते हैं दिवाली के डेकोरेशन के अकॉर्डिंग। तो नेक्स्ट हम बनाएंगे शुभ लाभ। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे शुभ लाभ को बनाने के लिए मैंने ले लिया है मोल्डेड क्ले और साथ ही यहाँ पे मैंने क्ले के साथ में हार्डनर को भी मिक्स कर दिया है। और अब मैंने यहाँ पे सबसे पहले इसमें मैं कुछ फ्लावर बनाना स्टार्ट करूँगी। तो उसके लिए पहले तो मैं उसकी कुछ छोटी-छोटी पत्तियाँ बनाऊंगी। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे इस टाइप से एक पत्ती बना ली है एंड सेम इसी तरह से हम बाकी की और पांच पत्तियाँ बना लेंगे। टोटल फाइव पत्तियों को बनाने के बाद में सभी को आपस में इस तरह से फेविकॉल की हेल्प से अटैच कर देंगे। और इसे अटैच करने के बाद में जो नीचे की साइड में जो है ना थोड़ा एक्स्ट्रा पार्ट रह गया था, because वो इतना सारा हो गया था तो वो अच्छा नहीं लगता, तो वहाँ से मैंने थोड़ा सा कट कर दिया था इस तरह से। एंड इसके बाद में ये फ्लावर बनकर कंप्लीट हो गया है। एंड इसके बाद में अब हम यहाँ पे कुछ पत्तियाँ भी बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे क्ले से छोटी-छोटी पत्तियाँ बनाना स्टार्ट कर दिया है, छोटा कुछ इस तरह से शेप दे के एंड इसमें कुछ कट्स वगैरह लगा के मैं एक परफेक्ट लीफ का लुक दे दूंगी, जैसे कि पत्तियाँ होती हैं। तो यहाँ पे मैंने टोटल बना ली है, यहाँ पे चार पत्तियाँ बनाई है मैंने। तो चारों पत्तियों को बनाने के बाद में फ्लावर भी मैंने यहाँ पे दो बनाए हैं। और इसके बाद में अब मैंने ले लिया है एक कार्डबोर्ड शीट एंड उसके साइड में एक पहले तो मैंने यहाँ पे फ्लावर को अटैच कर दिया है फेविकॉल की हेल्प से। उसके बाद में मैंने यहाँ पर पत्तियों को भी अटैच कर दूंगी। तो भाई जैसे कि मैंने यहाँ पे टोटल चार पत्तियाँ बनाई थी, तो दो पत्तियाँ तो मैं यहाँ पे फ्लावर के साइड में अटैच कर दूंगी, एक एक पत्ती मैं फ्लावर के दोनों साइड में अटैच कर दूंगी। उसके बाद में दूसरी साइड में मैं सेम चीज़ रिपीट करूंगी, फ्लावर को अटैच करूंगी एंड उसके दोनों साइड में पत्तियों को अटैच कर दूंगी। अब बाकी का पार्ट जो बच रहा था ना, यहाँ पे जो किनारियों की साइड से बच रहा था, वहाँ पे मैं एक बॉर्डर बना दूंगी सिंपल सा, जिसके लिए मैंने यहाँ पे क्ले को बेल लिया है एंड उसके बाद में फेविकॉल से इसे अटैच कर दिया है। तो यहाँ पे एक सिंपल सा बॉर्डर बनाकर मैंने रेडी किया है। और यहाँ पे जो सिंपल सा लग रहा था थोड़ा, तो मैंने कुछ कट्स वगैरह लगा दिए थे थोड़ी डिटेल्स के लिए। एंड इसके बाद में सेंटर साइड में मैं यहाँ पे शुभ लिख दूंगी। तो शुभ लाभ के दो पार्ट बनाने हमें, तो अभी मैं फर्स्ट पार्ट बना रही हूँ। तो यहाँ पे सेंटर में मैंने शुभ लिख दिया था और इसी तरह से जैसे कि मैंने क्ले को बेल के बॉर्डर बनाया था, उसी तरह से मैं यहाँ पे क्ले को बेल लूँगी एंड जैसे कि हमने यहाँ पे शुभ लिखा था पेंसिल से, उसके बाद में उसी के ऊपर फेविकॉल से मैं यहाँ पे क्ले को अटैच करते हुए शुभ को इस तरह से लिखकर कंप्लीट कर दूंगी। तो यहाँ पे हमारा क्ले का जो काम था वो तो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है। इसके बाद में अब हम इस पर कलर करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे वाइट कलर को अप्लाई कर देना है ताकि एक अच्छा बेस आए और यहाँ पे जो हम बाद में कलर करेंगे ना उसमें भी काफ़ी अच्छे से शाइनिंग आ जाएगी। तो यहाँ पे जो हमने दो फ्लावर बनाए थे वहाँ पे तो मैं पहले येलो कलर अप्लाई कर रही हूँ एंड दोनों ही फ्लावर में येलो कलर को अप्लाई करने के बाद में ऑरेंज कलर से मैं इसमें थोड़ा सा शेड दे दूंगी ताकि और भी अच्छा लुक आए इसमें।
ओए तू तो इस एक ही पार्ट को लेके बैठ गई है, दूसरा पार्ट जो बनाना था जिसपे लाभ लिखना है वो कब बनाएगी?
Tutu मेरे तीन चार हाथ थोड़ी ना है जो मैं सबको एक साथ बना के रख दूंगी। अभी पहले ये एक पार्ट बना के कंप्लीट कर देते हैं, उसके बाद में दूसरा पार्ट बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फ्लावर में कलर करने के बाद में जो नीचे का बेस है ना, जो कार्डबोर्ड है, वहाँ पे भी मैं कलर करना स्टार्ट करूंगी। तो वहाँ पे मैंने टोटल ब्राउन कलर अप्लाई कर दिया था एंड इसके बाद में और भी ज़्यादा रंग बिरंगा बनाऊंगी मैं इसे। तो उसके लिए यहाँ पर जो पत्तियाँ बनाई थी ना मैंने, वहाँ पर तो मैंने ग्रीन कलर अप्लाई कर दिया एंड इसके बाद में जो बॉर्डर बनाया था वहाँ पे मैंने ब्लू कलर को अप्लाई कर दिया है एंड सेंटर में जो मैंने शुभ लिखा था ना वहाँ पे मैं रेड कलर को अप्लाई कर दूंगी। तो यहाँ पे हमारा कलर का काम तो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है। तो इसकी सेफ्टी के लिए थोड़ा वार्निश भी अप्लाई कर देंगे हम। तो एक कोट मैंने वार्निश का अप्लाई कर दिया है। इसके बाद में हम इसे मिरर से थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे। तो यहाँ पे हमें मिरर को वार्निश के बाद में लगाना है वरना वो खराब हो जाएंगे। तो फाइनली ये हो गया है कंप्लीट एंड इसी तरह से मैंने दूसरा पार्ट भी बनाकर कंप्लीट कर लिया था। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना।
तो हमारे ये दोनों आर्ट पीसेस भी बनकर कंप्लीट हो गए हैं। दोनों मैंने डिजाइन तो सेम ही बनाए शुभ लाभ के। तो वैसे पूजा में इन चीज़ों का भी बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, तो ये बनाना सच में काफ़ी ज़रूरी था एंड Tutu का आइडिया भी अच्छा था।
मैं तो हमेशा अच्छे आइडियाज ही देता हूँ।
तो चलिए अब मैं इन्हें सबसे पहले आपको वॉल पर हैंग करके और दिखा देती हूँ, because मैंने ये वॉल पर हैंग करने का अकॉर्डिंग ही बनाए। तो चलिए।
तो यहाँ पर मैंने इन्हें वॉल पर हैंग कर दिया है एंड ये काफ़ी ज़्यादा प्रीटी लग रहे थे। वैसे मिरर से डेकोरेट करने के बाद में ये और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे थे। तो आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और Tutu तुझे कैसे लग रहे हैं ये?
और ये तो सच में बहुत सुंदर है और लगेंगे भी क्यों नहीं, आखिर मेरा आइडिया था, मैं तो हमेशा अच्छे आइडियाज देता हूँ अपनी शक्ल की तरह क्यूट क्यूट। और आप भी बताना कि आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा।
सो, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें कि मैंने यहाँ पर सबसे पहले तो ये दिया स्टैंड बनाया है एंड उसके बाद में मैंने यहाँ पे ये शुभ लाभ बनाया है एंड इन दोनों में से आपको सबसे ज्यादा अच्छा क्या लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना।
पक्का आप सभी को मेरा आइडिया ही पसंद आया होगा क्योंकि मैं इतना समझदार जो हूँ।
सो, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड नेक्स्ट में किस टाइप का आर्ट पीस बनाऊं दिवाली के अकॉर्डिंग। वैसे मैं दिवाली के लिए और भी चीजें बनाने वाली हूँ और भी वीडियोस में आगे लेकर आने वाली हूँ दिवाली के डेकोरेशन के अकॉर्डिंग। तो वैसे आप लोग भी मुझे कमेंट करके जरूर आइडियाज देना कि अगर आपके पास कोई आइडिया हो तो।
कि मैं किस टाइप के आर्ट पीसेस बनाऊं या और क्या-क्या चीजें मैं दिवाली की डेकोरेशन के लिए बना सकती हूँ। तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताना। एंड आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी वो भी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and Radhe Radhe,
और वो जो घंटा लटक रहा है ना उस पर भी मुक्का मार देना। अब मैं फिर आऊंगा आपसे मिलने। Bye bye.
bye bye.